Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइज आज के इस वीडियो में हम arithmetic mean में यानी कि मीन चैप्टर में individual series को कंप्लीट करेंगे। Individual series को करने के लिए गाइज तीन मेथड है, डिस्क्रीट को करने के लिए भी तीन ही है और कंटिन्यूअस को करने के लिए भी तीन ही है, यानी कि तीन मेथड होते हैं सिंपल भाषा में। अब गाइस आज की इस वीडियो में हम तीनों से किस तरीके से सॉल्व करेंगे उसको देखेंगे। Individual series होती क्या है, जिसमें आपके पास x यानी कि जो भी आपका वेरिएबल है, यानी कि अगर आपने स्कूल के मार्क्स लिए हैं स्टूडेंट्स के तो वो आपका x है और उसमें लेट सपोज आपने मार्क्स लिए 10, 20, 30, 40, 50, ठीक है। आपने पांच स्टूडेंट्स के मार्क्स लिए, इनकम लिए, व्हाटएवर, आपके पास डेटा गिवन है, इसकी कोई फ्रिक्वेंसी नहीं होती, ठीक है, इसे Individual Series कहते हैं। अब इसमें अगर हमें एवरेज निकालना है, हम बहुत इजीली निकाल सकते हैं गाइस। हमें इसका समेशन करना है। अगर आप इसको प्लस करोगे 5 4 9, 9 और 6 कितने हुए 15, सो 150 आ गया। एवरेज कैसे निकलता है, मीन का साइन कैसा होता है गाइस, तो arithmetic mean का साइन x के ऊपर बार सिंपल ऐसा होता है, यानी कि कैपिटल एक्स लिखना है आपको, उसके ऊपर बार लगा देना है, ठीक है। इसका फॉर्मूला क्या होगा, समेशन x, यानी कि जो भी आपकी सीरीज है x, उसका summation divided by number of observation, यानी कि n। यहाँ पर हमारा कितना आ रहा है 150 और नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कितनी है 5, तो हमारा मीन आ जाएगा 30। ये हमारा मीन आ गया। तो कितना आसान था ना सिंपल मेथड से मीन को निकालना, यानी कि इसको direct method कहते हैं। आपने क्या किया, समेशन किया और उसको डिवाइड कर दिया नंबर ऑफ आइटम से। यही चीज़ गाइस आप अपने जब मार्क्स स्कूल के मार्क्स का एवरेज निकालते हो तो यही करते हो ना, सारे मार्क्स का टोटल करते हो और नंबर ऑफ सब्जेक्ट से डिवाइड कर देते हो, वही चीज़ इसमें हुई। अब अगर गाइस ये सेम चीज़ हमारी आ, हम लोग शॉर्टकट मेथड से अगर करें तो क्या होगा। शॉर्टकट मेथड होता क्या है, शॉर्टकट मेथड होता है गाइस जिसमें आपको x तो गिवन है लेकिन x सफिशिएंट नहीं है, आप क्या करते हो इसमें एज्यूम मीन करते हो, तभी इसको assumed mean method भी कहा जाता है। एज्यूम करना, एज्यूम मतलब मान लेना, ये हमारा मीन है। तो हम जनरली सेंट्रल वैल्यू मानते हैं। अभी हम यहाँ पे 30 भी मान सकते हैं, 20 भी, कुछ भी मान सकते हैं, हमारा आंसर फिर भी यही आएगा। लेट सपोज कि मैंने मीन माना 20, मैंने 30 नहीं माना क्योंकि मुझे पता था आंसर 30 आएगा। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा क्या करेंगे, 20 मान लिया लेट सपोज, ठीक है।
अब हमें क्या निकालना है, हमें डी निकालना होता है। डी बोले तो स्मॉल डी डेविएशन, जो कि क्या होता है x माइनस ए, ए बोले तो एज्यूम मीन, ठीक है। तो एज्यूम मीन में आप सबसे पहले एक मीन एज्यूम कर लेते हो और फिर डेविएशन निकालते हो उसका सीरीज से। तो 10 माइनस 20 माइनस 10, 0, 10, 20, 30। कैसे? 30 में से मैंने मीन कितना माना 20, तो 30 में से 20 गए 10, 40 में से 20 गए 20, 50 में से 20 गए 30, ठीक है। अब हमें यहाँ पर इसका समेशन करना है, तो इसका समेशन क्या होगा गाइस, ये 10 से तो 10 कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये आ जाएगा हमारा 50। लेकिन ये आंसर नहीं है, हमें अपना फॉर्मूला लगाना है जो सिंपल सा होता है मीन का फॉर्मूला। एज्यूम मीन का ए प्लस करते हैं summation D divided by N, यानी कि यहाँ पर आपने समेशन एक्स को एन से डिवाइड किया था, यहाँ आपने जो ये डी निकाला है उसको एन से डिवाइड करना है और ए प्लस कर देना है। ए हमने कितना माना था 20 प्लस समेशन डी कितना आ रहा है 50 डिवाइडेड बाय एन, एन कितने हमारे आइटम्स कितने हैं 5, ठीक है। अब अगर हम इसको प्लस करें तो हमारा कितना आएगा गाइस, ये तो 20 हो गया और 50 को डिवाइडेड बाय 5 किया तो 10 हो गया, आंसर 30। तो यानी कि आपने इस मेथड से करो, इससे करो, आंसर सेम आएगा। 20 लो मीन, 30 लो, 40 लो, सॉल्व करो, आंसर 30 ही आएगा, ठीक है। तो मीन कभी भी गड़बड़ाएगा नहीं, वो हमारी कैलकुलेशन गड़बड़ा सकती है, बट आप कोई भी टर्म लोगे, चाहे 20 लोगे, 30 लोगे, एज्यूम मीन कुछ भी कर सकते हो, 20, 30, 40, आंसर 30 ही आएगा, मतलब जो आंसर आना है वही आएगा। तो ये तो होता है गाइज एज्यूम मीन, जिसमें फॉर्मूला बहुत आसान है याद करना, जो भी आपने एज्यूम मीन किया है plus summation D divided by N, ठीक है। अब इसी का गाइज जो हमारा थर्ड मेथड होता है वो होता है स्टेप डेविएशन। स्टेप डेविएशन क्या है, आपको डी तो निकालना ही है, डी के साथ डी डैश निकालना होता है। डी डैश क्या होता है गाइज, जो भी हमारा डी आया है उसको डिवाइड कर देते हैं कॉमन फैक्टर से। तो यहाँ पर अगर देखें तो कौन से टेबल से सारी टर्म्स कट सकती हैं, तो बड़ा इजी सा है, सब में ज़ीरो है तो 10 से कट सकता है। तो अगर हम इसे 10 से डिवाइड करें तो minus one zero one two three, ठीक है, यानी कि यही आंसर हमारा ज़ीरो हटाकर आ जाएगा। अब कितना, 5, राइट। यानी कि स्टेप डेविएशन में एक और स्टेप आगे बढ़ जाता है, जो कि हम जितने का डिफरेंस होता है उससे डिवाइड कर देते हैं, यानी कि जो भी कॉमन फैक्टर होता है उससे डिवाइड कर देते हैं डेविएशन को, ठीक है। इसीलिए इसे स्टेप डेविएशन कहा जाता है। डेविएशन का एक और स्टेप आखिर में हम निकाल देते हैं जो कि कॉमन फैक्टर से डिवाइड करके निकालते हैं। ये आ गया। अब फॉर्मूला क्या है गाइस, ये वाला सिंपल मीन को तो हटा देती हूँ क्योंकि हमें ये याद है। इसमें फॉर्मूला होता है मीन का जो भी आपने एज्यूम मीन किया, क्योंकि एज्यूम मीन किया था तभी डी आया था, तभी डी डैश आया था, राइट। तो assume mean plus summation D dash divided by N into C, यानी कि कॉमन फैक्टर। तो जो आपका ये शॉर्टकट का फॉर्मूला था A plus summation D divided by N, बस आपने डी डैश निकाला और उसको सी से मल्टीप्लाई कर दिया। भाई यहाँ डिवाइड करके उसका कॉमन फैक्टर से डिवाइड किया था, यहाँ पे उसे मल्टीप्लाई कर दिया, तो बहुत ईजी सा रहता है। यहाँ पर हमने एज्यूम मीन किया ट्वेंटी, यानी कि एज्यूम मीन वाला स्टेप तक सही रहेगा सारा कुछ, बस यहाँ पर फाइव आ जाएगा, उसको फाइव से डिवाइड करेंगे इंटू टेन, ठीक है। अब ये कितना हो जाएगा गाइस, अगर इसको कट करें थर्टी, तभी भी आंसर कितना आया हमारा थर्टी। तो आप किसी से भी सॉल्व करोगे, चाहे इस मेथड से, चाहे इससे, चाहे इससे, आपका आंसर थर्टी ही आएगा, सेम आंसर आएगा। चाहे आप एज्यूम मीन कोई सा भी सिलेक्ट करो तो भी आपका आंसर करेक्ट ही आएगा। सो गाइज ये एक बहुत सिंपल सा कंसेप्ट था जिसमें फॉर्मूला याद करना बहुत आसान है। पहले वाले का फॉर्मूला क्या रहता है, समेशन एक्स अपॉन में एन। दूसरे का फॉर्मूला क्या रहता है, जब हम एज्यूम मीन कर लेते हैं तो एज्यूम मीन समेशन डी निकालते हैं हम, D divided by N. Third का क्या रहेगा, ए प्लस, अब हमने एक स्टेप एक्स्ट्रा कर दिया डी डैश निकाल के, और डी डैश था क्या, कॉमन फैक्टर से डिवाइड, तो यहाँ मल्टीप्लाई हो गया, आंसर सब में सेम आएगा। आई होप गाइस आपको ये कंसेप्ट समझ आया होगा, क्योंकि बहुत ईजी सा है। ट्राई करो क्वेश्चंस, अगर नहीं होते मेरे साथ इंस्टाग्राम पर शेयर कर सकते हो, मेरी आईडी है tabita massey. Thank you.